नमस्कार दोस्तों, 27 अप्रैल के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। आज की कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज हम लोग देखने वाले हैं, तो कम्युनल हेट के अगेंस्ट एक्ट करिए, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने दो स्टेट से बोला है, एक उत्तराखंड से, एक हिमाचल प्रदेश से। इसके बारे में देखेंगे। फिर ये जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में वीटो इस्तेमाल कर लेते हैं परमानेंट मेंबर्स, इसके अगेंस्ट जो कंट्रीज हैं वो एक रेजोल्यूशन लेके आने वाली हैं और ओवरऑल इस रेजोल्यूशन के हिसाब से अगर कोई परमानेंट मेंबर यूनाइटेड नेशन का अपना वीटो पावर इस्तेमाल करता है तो उस वीटो पावर के इस्तेमाल करने के 10 दिन अंदर यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में एक रेजोल्यूशन बुलाया जाएगा और उस पर्टिकुलर कंट्री से पूछा जाएगा कि भाई कौन से बेसिस पे तुमने ये वीटो इस्तेमाल किया है। तो बेसिकली वीटो पावर को रिस्पॉन्सिबली इस्तेमाल करें ये परमानेंट कंट्रीज, इसके लिए स्टेप लिया जा रहा है। फिर जयशंकर साहब ने रिसेंटली ओपन बोल दिया कि यूक्रेनियन वॉर में कोई भी विनर नहीं होगा, सब लूजर होके आने वाले हैं, इसके बारे में बात करेंगे। शिलोंग में एक सिख कॉलोनी है जिसको रिलोकेट करने के लिए अभी के लिए लोग तैयार हो गए, इसके बारे में बात करेंगे। फिर भाई यूएस ने होस्ट की है वेपन समिट, मॉस्को वॉर्न कर रहा है कोल्ड वॉर का और यूएस ने यहाँ पे वेपन समिट होस्ट की। क्या बोला इस वेपन समिट में देखेंगे। पहला लॉकडाउन जो लगा था कोरोना का, उसमें तेरह हजार डिस्ट्रेस कॉल आई थी सरकार द्वारा setup control and command centre में, इनके बारे में बात करेंगे। कोल की कैपेसिटी एडिशन कितना हो रहा है दुनिया भर में, इसके रिस्पेक्ट में एक इंफॉर्मेशन दी गई है, इसको देखेंगे। और सीएमआईई की एक रिपोर्ट आई थी और सीएमआईई की रिपोर्ट का यह बोलना है कि लगभग 50% लोग जो कि एम्प्लॉयमेंट की एज में आते हैं, एम्प्लॉयबल एज ब्रैकेट में आते हैं, उनके पास अभी नौकरियाँ नहीं है, मतलब वो एम्प्लॉयमेंट से बाहर निकल गए, ऐसा सीएमआई बोल रहा है। मतलब अगर 100 लोग एम्प्लॉयमेंट के ब्रैकेट में आ रहे हैं तो 50 लोग एम्प्लॉयमेंट के ब्रैकेट में होने के बावजूद नौकरी नहीं कर पा रहे हैं, मतलब नौकरियाँ हमारी इकोनॉमी में कम, इस प्रकार का व्यू पॉइंट निकल के आ रहा है। लेकिन सरकार ने बोला है कि आप गलत तरीके से चीजों को देख रहे हो। अगर एम्प्लॉयबल एज ब्रैकेट का इंसान नौकरी नहीं कर रहा है तो उसकी बहुत सी वजह हो सकती है। हो सकता है वो कोई हायर एजुकेशन कर रहा हो, हो सकता है कोई लेडी हो जो कि अपना घर संभाल रही हो, वो नौकरी नहीं करना चाहती हो, house hold care giving activity में इन्वॉल्व हो। तो ये बात यहाँ पे सरकार ने जस्टिफाई की है। Let's see यहाँ पे सरकार का क्या स्टैंड है। तो इतनी चीजें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। आगे जाने से पहले word of the day cohort देख लेते हैं। ये क्या है? A group of people with shared statistics. जैसे फॉर एग्जांपल आप यूज करते हो cohort of civil servants patiently drafting legislation, तो वो जो लेजिस्लेशन ड्राफ्ट करने वाला सिविल सर्वेंट का ग्रुप है ना, तो बोल दिया भाई कोहॉर्ट ऑफ ग्रुप। फिर बर्थ कोहॉर्ट मतलब एक ही समय पे पैदा होने वाले लोग। एजुकेशनल कोहॉर्ट्स मतलब एक ही जगह पे स्कूलिंग की या एक ही एजुकेशनल प्रोग्राम में वो आपके लोग एनरोल्ड थे। तो कुल मिला के एक ही चीज करने वाला, कॉमन चीज करने वाले ग्रुप को यहाँ पे कोहॉर्ट बोल दिया जाता है। वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अब आप तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। And if possible for you friends click the join button, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है।
चलिए भाई, पहली news, act against communal hate, Supreme Court tells two state. Supreme Court ने दो बीजेपी रूल स्टेट्स उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश को धमकी इशू की और बोला है कि करेक्टिव मेजर्स लो, तुम्हारे यहाँ पे जो Dharam Sansad के इवेंट्स हो रहे हैं ना, इसमें कम्युनल हेट फैलाई जाती है। और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने इन स्टेट्स के चीफ सेक्रेटरी को बोला है कि अगर आपने एक्शन नहीं लिया और आपके प्रोग्राम के समय पे अनटोवर्ड स्टेटमेंट्स दिए गए, देखिए मैं आपको बता दूं कि भाई हिमाचल प्रदेश में तो एक Dharam Sansad हुई थी, हिमाचल प्रदेश की इस Dharam Sansad में कुछ भड़काऊ भाषण दिए गए थे। अब क्या है कि एक और Dharam Sansad होने वाली है रुड़की उत्तराखंड में, तो यहाँ पे भी भड़काऊ भाषण हो सकते हैं। तो कपिल सिब्बल जो कि सीनियर एडवोकेट है वो पहले ही सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुके हैं और बोला है कि माई बाप इस प्रकार की एक्टिविटीज को बंद करिए, इससे कम्युनल हेट्रेड फैल सकता है। अच्छा, पहले भी ओवरऑल हिमाचल प्रदेश की सरकार से एक एक्सप्लेनेशन मांगा था सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई आपके यहाँ पे Dharam Sansad में जो भी भड़काऊ भाषण दिए गए उसके खिलाफ आपने क्या एक्शन लिया, सबमिट करो। तो कोई सबमिशन यहाँ पे आया नहीं है। तो इसीलिए कोर्ट ने स्टेट होम सेक्रेटरी को ऑर्डर किया है कि एक एफिडेविट फाइल करो सात मई तक कि जो हिमाचल प्रदेश में Dharam Sansad हुई थी और यहाँ पे जो भड़काऊ भाषण दिए गए थे, यहाँ पे जो हेट स्पीचेस दी गई थी, इन हेट स्पीचेस के अगेंस्ट आपने क्या एक्शन लिया, समझ गए। तो ये जो सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस एम खानविलकर की बेंच है, इसने चीफ सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी और जो पुलिस है इनसे बोला है कि हेट क्राइम्स को रोकना आपका काम है, प्रिवेंटिव और प्यूनिटिव मेजर्स को फॉलो करिए, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स के हिसाब से चलिए, हमें नजर आना चाहिए कि आपने करेक्टिव मेजर्स लिए हैं। Dharam Sansad जैसे इवेंट्स होते हैं तो एडवांस नोटिस के साथ होते हैं, तो अगर वो एडवांस नोटिस के साथ हो रहे हैं तो आप रिस्पॉन्सिबल हैं, आपने क्या प्रिवेंटिव एक्शन लिया है ये यहाँ पे सबमिट करिए। और अगर हेट स्पीचेस होती रहती हैं तो this will be a violation of 2017 judgment of Tehseen Poonawalla case, ये भी यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला। तहसीन पूनावाला केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला था, इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, Tehseen Poonawalla versus Union of India, ये एक ऐसा केस है जहां पे काउ विजिलेंटिज्म को क्रिटिसाइज किया था सुप्रीम कोर्ट ने। तो ओवरऑल काउ के प्रोटेक्शन के रिस्पेक्ट में लोगों को मारना, लोगों को परेशान करना, लोगों को हैरस करना, ये नहीं होना चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला था Tehseen Poonawalla versus Union of India में। काउ प्रोटेक्शन के नाम पे आप किसी को परेशान कर रहे हो, जिसको आप काउ विजिलेंटिज्म बोलते हो, तो काउ विजिलेंटिज्म को यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने एक सोशल इविल बताया था और ये सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो काउ विजिलेंटिज्म को रोकें। और यहां पे कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस भी इशू की थी, प्यूनिटिव मेजर्स की भी बात की थी, ओवरऑल काउ विजिलेंटिज्म को क्रिटिसाइज किया था। तो उसी बिहाफ पे यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट फिर से बोल रहा है कि भाई हेट स्पीचेस अवॉइड होनी चाहिए, क्योंकि हेट स्पीचेस में फिर वही गाय वाला मुद्दा भी आ जाता है कि गाय हमारी माँ है। अब वो अलग बात है कि बहुत सारे जो हिंदूज हैं वो जब दूध खत्म निकलना खत्म हो जाता है ना गाय से, तो उसको छोड़ देते हैं कि जाओ भैया तुम सब अपने अपने मतलब के हैं भाई। मेरा तो ये कहना है कि देखिए इंडिया के अंदर गाय प्योर है, उसको मारना गलत है, मुस्लिम्स को भी नहीं मारना चाहिए, क्या जरूरत है। लेकिन अगर हिंदूज गाय को इतना ही प्योर बताते हैं तो जब वो दूध देना बंद कर देती है तो उसको छोड़ क्यों देते हैं सड़कों पर दर दर भटकने के लिए? ये भी एक बहुत बड़ा वो है।
तो कुल मिला के सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बोला है कि भाई लाइफ्स को प्रोटेक्ट करना और ह्यूमन राइट्स को सेफगार्ड करना ये कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है राज्य की सरकार की, और राज्य की सरकार को करना पड़ेगी। और इसीलिए जो हेट स्पीच में प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट्स दिए जाते हैं, फेक न्यूज फैलाई जाती है, ये सब बंद होना चाहिए। राज्य की सरकार को एडवांस में एक्शन लेना चाहिए और इसके लिए केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार दोनों रिस्पॉन्सिबल है। और अगर आपने इन Dharam Sansad की हेट स्पीचेस को नहीं रोका तो हम इसको मानेंगे act of deliberate negligence and misconduct. ये सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पे स्टेटमेंट है। GS paper two, salient features of Indian society and judiciary में न्यूज आपको काम आएगी। फिर भाई जो शिलोंग की हरिजन कॉलोनी है, मैं आपको बता दूं ये जो पर्टिकुलर मुद्दा है ना काफी पुराना है। एक्चुअली में शिलोंग के अंदर एक तीन दशमलव तीन तीन एकड़ की कॉलोनी है जहां पे 342 फैमिलीज रहती हैं। ये एक 300 मीटर लेन के बगल में है। इस पूरी की पूरी कॉलोनी में ज्यादातर जो, अ, सिख्स रहते हैं वो दलित या मजहबी सिख्स कहा जाएगा उन्हें। ओके, अब इन सिखों का ये बोलना है कि भाई हम तो यहाँ पे ब्रिटिशर्स के समय पे ही रह रहे हैं, ठीक है ना। तो इसलिए वो क्लेम करते हैं कि ब्रिटिश अथॉरिटीज लगभग 200 साल पहले जब यहाँ पे आई थी तो लोकल चीफ्टेन्स की परमिशन के साथ यहाँ पे दलित सिख्स की ये कॉलोनी बनाई गई थी, और चूंकि हमारे पास इस लैंड का राइट है तो हम ये लैंड छोड़ नहीं सकते। बहुत सारे ये जो दलित सिख्स हैं वो शिलोंग म्युनिसिपल बोर्ड में काम भी करते हैं। और ओवरऑल जो राज्य की सरकार है मेघालय की, वो चाहती है कि इस पर्टिकुलर लैंड को सरकार ऑक्यूपाई कर ले ताकि वहां पे एक बड़ा कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स बनाया जा सके। ओके, तो ये जो दलित सिख्स है वो उसको छोड़। अच्छा, मेघालय की मैं आपको बता दूं कि मेघालय के अंदर आपको जमीन खरीदनी है ना तो बहुत सारे नियम कानून है। Meghalaya transfer of land regulation act 1971 देखेंगे ना तो मेघालय के अंदर ज्यादातर जो जमीन है ना वो ट्राइबल्स के लिए एलोकेटेड है, जो मेघालय के ट्राइबल्स हैं। नॉन ट्राइबल्स इतनी आसानी से मेघालय में जाके जमीन नहीं खरीद सकते। तो इन सिखों को यह लगता है, इनकी कमेटी है ना जो एचपीसी कमेटी, हरिजन पंचायत कमेटी, इनका यह बोलना है कि भाई एक बार हम इस इलाके से बाहर निकल गए तो हमको कहीं दूसरी जगह भी जमीन नहीं मिलेगी और हमारी खुद की जमीन भी यहाँ पे चली जाएगी। इसलिए हमें अगर आप दूसरी जगह एलोकेट कर रहे हो तो टर्म्स एंड कंडीशन, पहले तो ये एलोकेट होने को तैयारी नहीं थी, रिलोकेट होने को। अभी मेघालय चीफ मिनिस्टर जो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है प्रेस्टोन तिंगसोंग, इन्होंने यहाँ पे बोला है कि भाई हरिजन पंचायत कमेटी के लोगों ने बोला कि ठीक है वो इस कॉलोनी से बाहर निकल जाएंगे, लेकिन कुछ शर्तें रखी गई हैं। जिस दूसरी जगह पे इनको रिलोकेट किया जाएगा वहां पे सारी की सारी 342 फैमिलीज एक साथ रहेंगी। हर फैमिली को 200 स्क्वायर मीटर का कम से कम एक लैंड मिलेगा और ये लैंड होना चाहिए मेघालय की कैपिटल के यूरोपियन वार्ड में, क्योंकि यूरोपियन वार्ड एक ऐसी जगह है जहां पे Meghalaya transfer of land regulation act 1971 लागू नहीं होता। क्योंकि देखिए ऐसा लैंड जहां पे ये एक्ट लागू हो रहा है वहां पे तो ये जो सिख हैं वो जमीन ले ही नहीं सकते, they can not own the land, क्योंकि वो ट्राइबल तो है नहीं, नॉन ट्राइबल्स ले नहीं सकते लैंड मेघालय के अंदर, लेकिन यूरोपियन वार्ड के अंदर ले सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे इन सिखों ने बोला है कि यूरोपियन वार्ड के अंदर हमें कम से कम 200 स्क्वायर किलोमीटर का लैंड पर फैमिली एलोकेट कर दो और सारी की सारी 342 फैमिली एक दूसरे के साथ रहेंगी। प्लस ओवरऑल इस हरिजन जो कॉम्प्लेक्स है, जो फैमिली है, वहाँ पे जो गुरुद्वारा है, चर्च है, दो टेम्पल्स है, वाल्मीकि का आश्रम है, गुरु नानक स्कूल है, इसको वहीं पर रहने दिया जाए, इसको ना हटाया जाए। साठ कम्युनिटी शॉपकीपर्स जहाँ पे अपनी दुकान खोल के अपना धंधा वगैरह करते हैं, उनकी दुकानें ना हटाई जाए, हर फैमिली को रिलोकेशन के लिए 20 लाख रुपए लिया जाए। इस प्रकार की कुछ शर्तें रखी हैं यहाँ पे हरिजन पंचायत कमेटी के लोगों ने, और ये शर्तें ज्यादातर केसेस में मेघालय की सरकार मान लेगी। हाई कोर्ट ऑफ मेघालय चाहता है कि यहाँ पे कोई मांडवली टाइप की हो जाए। ओके, 2019 में ही अगर आप देखोगे तो हाई कोर्ट ऑफ मेघालय ने बोला था कि भाई हरिजन कॉलोनी के रेजिडेंट्स का राइट है ओवरऑल उनकी जमीन के ऊपर। मेघालय की सरकार आती है कि भाई अभी के लिए जमीन के बजाय एक कॉमर्शियल स्ट्रक्चर बन जाए तो कहीं ना कहीं भला होगा, ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी तेज होगी। अभी के लिए हरिजन पंचायत कमेटी के लोगों ने बोला कि ठीक है खाली कर देंगे अगर हमको ये शर्तें पूरी हो जाती है तो। इस पर्टिकुलर जगह पे एक कॉन्फ्लिक्ट भी हुआ था इकतीस और बस ड्राइवर के बीच में हो गई लड़ाई। और क्या हुआ कि जो ट्राइबल लोग हैं मेघालय के, उस पूरी कॉलोनी को घेर के बैठ गए, एक प्रकार का सीज डाल दिया उन्होंने कॉलोनी के बाहर। थोड़ा वायलेंस भी हुआ था समय पे, हालाँकि फिर बाद में चीजें शांत की गई। अब फॉर्चुनेटली ऐसी कोई चीज नहीं हुई, चीजों को शांति से एग्जीक्यूट किया जा रहा है ग्राउंड लेवल पे। जीएस पेपर ऑन पॉपुलेशन और एसोसिएटेड इश्यूज में न्यूज आपको काम आएगी। और यहाँ पे जयशंकर साहब का एक और स्टेटमेंट आ रहा है कि भाई डेमोक्रेसी की बात करते हैं ये वेस्टर्न कंट्रीज, अभी यूक्रेन में जंग हो रही है तो डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी पूरी दुनिया में चिल्लाते फिर रहे हैं, और जब अफगानिस्तान में बवाल हुआ था तब वापस निकल लिए थे। अपना सिक्योरिटी कंसर्न पूरा हो गया तो अफगानिस्तान मरे जिए अपने को कोई नहीं, हम निकलते हैं। तो यहाँ पे इस यूक्रेन के वॉर को लेके एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर साहब ने बोला है कि कोई भी उससे जीत के निकलने वाला है नहीं। ऑलरेडी दुनिया भर के नागरिक पैंडेमिक से परेशान है, वायलेंस अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग वजहों से हो रहा है, और ओवरऑल ये जो यूक्रेन वॉर के रेपरकशंस हैं वो इंडो पैसिफिक रीजन तक भी पहुंचेंगे। और अभी के लिए जयशंकर साहब ने ये बोलना है कि जो वेस्टर्न कंट्रीज इनका पूरी तरीके से ध्यान यूक्रेन पे फिक्स है, दुनिया के बाकी हिस्सों में जो भी प्रॉब्लम हो रही है उसके ऊपर उनका ध्यान गया ही नहीं। और खासकर वो बात कर रहे हैं अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान में जो चैलेंजेस फेसने, फेस करने पड़े हैं एशिया को, इंडिया को और आसपास की कंट्रीज को, उसके ऊपर तो इन वेस्टर्न कंट्रीज का ध्यान दिया नहीं। रूल्स बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर की बात कर रही है वेस्टर्न कंट्रीज जब यूक्रेन और रशिया का वॉर हो रहा था, ये तब कहां थी जब अफगानिस्तान में बवाल हो रहा था। तो ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे जयशंकर साहब ने उठाया है। अभी रायसीना डायलॉग के समय पे यूरोपियन जो कमीशन की प्रेसिडेंट है उर्सुला वैंडर लेयन, इन्होंने भी यूक्रेनियन क्राइसिस को इंडो पैसिफिक रीजन के साथ कनेक्ट किया। इन्होंने बोला यूरोप में जो वॉर हो रहा है वो कहीं ना कहीं इंडो पैसिफिक रीजन को भी इंपैक्ट करेगा। कैसे इंपैक्ट करेगा? तो भाई जो रशिया चाइना की फ्रेंडशिप है, जो रिलेशनशिप है, ये बहुत ज्यादा यहाँ पे स्ट्रांग हो रही है। अनरिस्ट्रेंड पैक्ट हो रहा है और अनरिस्ट्रेंड पैक्ट में रशिया एक जूनियर पार्टनर की तरह उभर के आएगा। तो बेसिकली यहाँ पे चाइना लिटरली रशिया से कुछ भी करवा सकता है, क्योंकि बाकी वेस्टर्न कंट्रीज मिलके रशिया को यहाँ पे कमजोर कर रही हैं। फिर जो फॉर्मर ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर है टोनी एबोट साहब, इन्होंने भी वैंडर लियन के स्टेटमेंट को सपोर्ट किया। इन्होंने बोला भाई कि जो चाइना का रोल है इमर्जिंग वर्ल्ड में, ये बहुत स्ट्रांग हो रहा है इस रशिया यूक्रेन वॉर के चलते। और जैसे यहाँ पे रशिया ने यूक्रेन को कब्जाने की कोशिश की, चाइना भी टेम्प्ट हो सकता है कि वो ताइवान को कब्जाए। हालाँकि इस बात के चांसेस बहुत कम है दोस्तों, चूँकि चाइना को भी ये बात पता चल गई होगी। देखो, इंडिया के खिलाफ तो चाइना भूल ही जाए, यूक्रेन इतना कमजोर था, बैक एंड से सपोर्ट मिला, रशिया की हालत खराब है। इंडिया अपने आप में बहुत स्ट्रांग है, चाइना को ये पता है। और चाइना इंडिया के बीच में जंग छिड़ती है तो बाकी कंट्री सीधे मदद करने भले ही ना आए, लेकिन यूएस की तरफ से वेपन सप्लाई जरूर आएँगी चाइना के अगेंस्ट। तो चाइना के लिए नाइटमेयर हो जाएगा इंडिया से लड़ना, इसलिए इंडिया से तो वो नहीं लड़ेगा। हाँ, लेकिन ताइवान के ऊपर अटैक बोल सकता है। अब ताइवान के ऊपर किस हद तक सपोर्ट दे पाएँगे, क्योंकि देखिए ताइवान बिल्कुल चाइना के बैकयार्ड में है, और अगर कल की डेट में चाइना ताइवान से लड़ाई करता है तो साउथ चाइना सी में एक प्रकार का वो ट्रैफिक से लगा देगा कि किसी भी और कंट्री के जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वो घुस ना पाए वहाँ पे। तो कल की डेट में चाइना इस प्रकार की एक्टिविटी करता है नहीं करता है, देखिए जो रशिया की हालत हो रही है उसको देख के तो चाइना का यही दिमाग होना चाहिए कि ना ही करें। हालाँकि होने को कभी कुछ भी हो सकता है, पता नहीं। ओवरऑल इंडिया ने यहाँ पे कॉल दी कि भाई दोनों तरफ से जो ये वायलेंस है बंद होना चाहिए, हॉस्टिलिटीज बंद होनी चाहिए, डिप्लोमेसी शुरू होनी चाहिए, बातचीत शुरू होनी चाहिए, इस प्रकार की बातें यहाँ पे की जा रही हैं। और फाइनली यही जो मेन बात कि जयशंकर साहब आज की डेट में यूक्रेन क्राइसिस को लेकर वेस्टर्न कंट्रीज को बुला रहे हैं कि बोल रहे हैं हमको तुम सिखा रहे हो रूल बेस्ड ऑर्डर, और जब एशिया में अफगानिस्तान के अंदर बवाल हो रहा था तब कहाँ चले गए थे भाई, तब तो चुपचाप से यहाँ पे निकल गए थे, वहाँ पे रूल बेस्ड ऑर्डर आपका गायब हो गया था। वहाँ पे जब तालिबान जीत रहा था और वहाँ की जो डेमोक्रेटिक सिविलियन सरकार थी अशरफ घनी के अंदर जब उसको निकाल दिया गया, तब आप लोग कहाँ थे? फिर जयशंकर साहब का बोलना है कि यूक्रेन में कॉन्फ्लिक्ट के चलते और भी बहुत प्रकार के इफेक्ट आ रहे हैं। एशिया अफ्रीका में लोग भूखे मर रहे हैं, रीजन बीइंग यूक्रेन और रशिया दोनों व्हीट के बड़े सप्लायर थे। अब व्हीट की सप्लाईज इंटरनेशनल मार्केट में कम हो गई हैं तो उसके दाम बढ़ गए हैं और दाम बढ़ने की वजह से इंटरनेशनल क्राइसिस भी बढ़ गई है। GS paper two bilateral regional groupings में और इंटरनेशनल रिलेशंस में न्यूज आपको काम आएगी। फिर भाई सरकार ने बोला है कि जो centre for monitoring Indian economy की ये रिपोर्ट है कि भाई वर्किंग एज की आधी भाई आपका एम्प्लॉयमेंट से बाहर निकल गई, ये फैक्चुअली इनकरेक्ट है। सबसे पहले आप समझिए centre for monitoring Indian economy ये क्या है, तो एक लीडिंग बिजनेस इंफॉर्मेशन कंपनी है। 1976 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। इंडिपेंडेंट थिंक टैंक की तरह ये काम करती है, प्राइवेटली ओन्ड है, प्रोफेशनली मैनेज्ड है, हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। एक प्रकार की इंफॉर्मेशन फूड चेन चलाते हैं ये, large scale primary data collection करते हैं, इंफॉर्मेशन प्रोडक्ट डेवलपमेंट करते हैं एनालिटिक्स के थ्रू, फोरकास्टिंग के थ्रू, और सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं बहुत से कंज्यूमर्स को, चाहे वो गवर्नमेंट हो, एकेडमिया हो, फाइनेंशियल मार्केट्स हो, बिजनेस एंटरप्राइज हो, प्रोफेशनल्स हो, मीडिया हो। इकोनॉमिक और बिजनेस डाटाबेस बनाना इनका काम है। इनके पास हाईली स्पेशलाइज्ड एनालिटिकल टूल्स हैं इसको करने के लिए, मार्केट रिसर्च, डिसीजन मेकिंग, इसमें इन्वॉल्व है सीएमआईई। अब सीएमआईई क्या करती है तो आपको पता है। सीएमआईई की रिपोर्ट ने कर दिया गड़बड़।
सीएमआई की रिपोर्ट का यह बोलना है कि भाई labour force participation rate India के अंदर गिरा है, 46 परसेंट से वो 40 परसेंट पे चला गया है। लेकिन यहाँ पे केंद्र की सरकार ने बोला है कि भाई सीएमआई ने अपनी सर्वे में सैंपल विलेज ब्लॉक के लेवल पे सर्वे कंडक्ट ही नहीं करवाया, मतलब कुछ टेक्निकल फॉल्ट बता रही है सरकार यहाँ पे सीएमआईई की रिपोर्ट में। और सरकार का यह बोलना है कि भाई ये जो इतना ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट दिखा रही है सीएमआईई की रिपोर्ट, इससे क्या नजर आ रहा है कि लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट कम हो रहा है यहाँ पे, इसलिए चूँकि लोगों के पास नौकरियाँ नहीं है। समझिए भाई, क्या है ना कि एक एज होती है जब आप नौकरी कर सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल 21 से कम में आप कहीं ना कहीं पढ़ाई कर रहे होते हो, 60 के बाद आप कहीं ना कहीं रिटायर हो जाते हो, तो 21 से 60 या जो 18 से 60 की जो वर्किंग एज है, इसको आप एम्प्लॉयबल एज बोलते हो। और इस एज के अंदर आप नौकरी करो तो आप कहीं ना कहीं देश की इकोनॉमी में अपना एक रोल प्ले करते हो। अब खास बात यहाँ पे यह है कि इस वर्किंग एज पॉपुलेशन के अंदर भी कुछ ऐसे लोग हैं जो पढ़ाई कर रहे हैं, जो किसी अनपेड एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, एनजीओ वगैरह चला रहे हैं, ठीक है ना, गुड्स का प्रोडक्शन कर रहे हैं अपने ओन कंजम्पशन के लिए, एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व हो गए, अनपेड डोमेस्टिक एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, हाउस होल्ड मेंबर्स को केयर दे रहे हैं, बहुत सारी लेडीज अपने घर का ध्यान रखने के लिए नौकरियाँ छोड़ देती हैं, तो वो वॉलंटरी तौर पे नौकरियाँ छोड़ रही हैं, वो नौकरी करना नहीं चाहती इसलिए नहीं कर रही है, ऐसा नहीं कि उनके पास है नहीं। तो जितने भी लोग यहाँ पे नौकरी नहीं कर रहे हैं उनको सीधे सीधे अनएम्प्लॉयड दिखा देना, ये अप्रोच सीएमआईई की गलत है, ऐसा सरकार यहाँ पे कह रही है। सरकार का बोलना है कि बहुत से लोग यहाँ पे अपनी मर्जी से नौकरी नहीं कर रहे हैं और उनको टेक्निकली अनएम्प्लॉयड नहीं बोला जा सकता। फिर ये अपना स्टैंड को जस्टिफाई कर रहे हैं कि भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत से ऐसे स्टेप्स लिए हैं, मिनिस्ट्रीज डिपार्टमेंट्स लगातार इन्वॉल्व है जिससे देश के अंदर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को क्रिएट किया जाए। अगर आप देखो तो एजुकेशन मिनिस्ट्री के हिसाब से 10 करोड़ से ज्यादा लोग सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी, हायर और टेक्निकल एजुकेशन में एनरोल्ड हैं, तो ऑब्वियसली बात है ये जो लोग हैं वो एम्प्लॉयड कैटेगरी में काउंट नहीं होंगे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट को यहाँ पे कम कर दो। अगर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट की बात की जाए तो ministry of statistics and programme implementation जो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे निकालता है, इनके हिसाब से लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट 2017-18 में 49.8 परसेंट था और 2019-20 में 53.5 परसेंट हो गया, और जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट था वो 6 से गिर के साढ़े चार पॉइंट आठ परसेंट पे आया। तो ये सीएमआईई का ये बोल देना कि भैया 50 परसेंट से ज्यादा लोगों की नौकरियाँ चली गई, वो अनएम्प्लॉयड हो गए, ये बिल्कुल ही गलत डाटा है, एक फिगर को गलत तरीके से दिखाने का तरीका है। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 में ये बताया था कि भाई चार दशमलव पचहत्तर करोड़ लोगों को एम्प्लॉयमेंट ज्यादा मिला है। कब से कब तक? 2018-19 से कंपैरिजन में 2019-20 में चार करोड़ पचहत्तर लाख लोगों को ज्यादा एम्प्लॉयमेंट मिला है। हालाँकि ये हम सबको पता है कि पैंडेमिक के समय पे इकोनॉमी की हालत खराब हो गई है, बहुत से लोगों की नौकरियाँ गई हैं।
Okay, GS paper two three employment human resource में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज ये है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का डाटा बोलता है कि जब कोविड लॉकडाउन का पहला साल था ना, उस समय पे जो भी हेल्पलाइन सेटअप की गई थी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा, उनके पास तेरह हजार डिस्ट्रेस कॉल्स आई थी। और उन तेरह हजार डिस्ट्रेस कॉल्स में ग्यारह हजार कॉल्स तो केवल खाना और शेल्टर मांगने के लिए थी। इकतालीस हजार रिलीफ कैंप और शेल्टर लगाए गए थे, चौदह लाख लोगों को वहाँ पे रखा गया था। आप कह सकते हो ये जो नेशन वाइड लॉकडाउन था, ग्लोबल एक्सपीरियंस को देख के यहाँ पे लगाया गया था। और इस लॉकडाउन के समय पे testing, quarantine, isolation, hospital beds, ICU beds लगाए गए थे। देखिए बहुत सारे एक्सपर्ट्स का ये भी बोलना है, जब सेकेंड वेव आई तब तरखाट मच गया। ये बात कर रहा हूं मैं ये मार्च अप्रैल 2021 के लगभग की, और उस समय पे इंडिया तैयार नहीं था चूंकि इकोनॉमी खुली हुई थी। लेकिन जब फर्स्ट वेव आई थी वो भी खतरनाक हो सकी, हो सकती थी, बट उसका खतरनाक इतना हमको नजर नहीं आया। रीजन बीइंग कि पहले लॉकडाउन में बहुत इंटेंस लॉकडाउन था, कहीं ना कहीं तो कोरोना का फैलाव रुका होगा। लेकिन ऑब्वियस सी बात है उस लॉकडाउन के जो बाकी साइड इफेक्ट्स थे, ये जो माइग्रेंट क्राइसिस थी, इसके लिए सरकार को यहाँ पे काफी क्रिटिसाइज किया गया। वैसे तो देखा जाए जब केंद्र की सरकार ने 25 मार्च 2020 को लॉकडाउन लगाया, 25-24 के लगभग, उससे पहले बहुत सारी अलग-अलग राज्य सरकारें और केंद्र शासित प्रदेश, यूनियन टेरिटरीज अपने लेवल पे थोड़ा-थोड़ा लॉकडाउन लगा चुके थे। एक होलिस्टिक लॉकडाउन यहाँ पे प्रधानमंत्री जी ने लगाया और उसके लिए उससे पहले नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की रिपोर्ट को पढ़ा गया। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को लीड करते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब। उसके बाद नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी से बोला गया कि भाई आप नेसेसरी गाइडलाइंस दो, गाइडलाइंस इन्होंने दी। और नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरपर्सन कौन है? होम सेक्रेटरी। इन्होंने फाइनली यहाँ पे रिकमेंड किया कि भाई under section 10 clause 2 sub clause I of the disaster management act 2005 के हिसाब से लॉकडाउन मेजर्स लगाने की जरूरत है, नहीं तो कोरोना वायरस बहुत तेजी से फैल सकता है। इसलिए 24 मार्च 2020 को 21 दिन का लॉकडाउन अनाउंस किया गया। होम मिनिस्ट्री ने 3 कंट्रोल रूल्स बनाए ताकि स्टेट से जो कंप्लेंट्स आ रही हैं ओवरऑल लॉकडाउन से रिलेटेड, लोगों की परेशानियों से रिलेटेड, उनको कैटर किया जा सके, माइग्रेंट्स की प्रॉब्लम से रिलेटेड, चूंकि अब सारे के सारे ट्रांसपोर्ट मोड बंद हो सके चुके थे। और ये जो माइग्रेंट वर्कर्स होते हैं दिल्ली मुंबई जैसे शहरों में, ये बिल्कुल ही डेली की दिहाड़ी मजदूरी पे जीते हैं। अब अगर काम बंद हो गया तो दिहाड़ी मजदूरी बंद हो गई, कोई ना खाने को देगा ना रहने को देगा, तो इनके पास कोई ऑप्शन बचा नहीं है, चल के अपने घर की तरफ जाने लगे। वो पूरी माइग्रेंट क्राइसिस शुरू हो गई, उसके बारे में मैंने आपको पहले बताया है, पिछले 2 साल से ये चीजें न्यूज में है। तो बेसिकली 25 मार्च 2020 से 31 दिसंबर 2020 में एमएचए के कंट्रोल रूम्स ने 13,034 कॉल्स को हैंडल किया। इसमें से श्रमिक स्पेशल ट्रेन्स के लिए जो कॉल आई थी वो इंक्लूडेड नहीं है। तेरह हजार चौंतीस कॉलों में से आठ सौ चौवन कॉल एसेंशियल गुड सर्विसेज की थी, 11,377 कॉल्स फूड एंड शेल्टर के लिए थी, 129 कॉल्स नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए थी, 742 कॉल्स अदर एक्टिविटीज के लिए थी। शुरुआत में प्रतिदिन 600 कॉल आ रही थी, बाद में नंबर धीरे धीरे कम हो गया क्योंकि चौथे लॉकडाउन के बाद इकोनॉमी थोड़ी खोल दी गई थी। श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाने की जो डिमांड थी ना, वो बड़ी जबरदस्त थी।
क्योंकि क्या था ना कि भाई 2 मई से लेके 31 दिसंबर के बीच में बत्तीस हजार से ज्यादा, टू बी प्रिसाइज ऑलमोस्ट तैंतीस हजार, thirty two thousand nine hundred and eighty six calls आई कि भाई श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाइए। किसके लिए? दो लाख पंचानवे हजार तीन सौ सत्ताईस। ये जो two lakh ninety five thousand three hundred twenty seven stranded people हैं, जिसमें से आप कह लो two lakh seventy one thousand labour हैं, फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड लगभग स्टूडेंट्स हैं, one thousand five hundred thirty nine tourist हैं, सेवनटीन थाउजेंड अदर लोग हैं जो कि दूसरी जगहों पे फंस गए हैं, ये अपने ओरिजिनल प्लेस पे पहुंच सके। ओके, तो इश्यूज उस समय पे काफी मुश्किल हो गए थे। लगभग 300 कॉल, 296 कॉल्स ऐसी थी, वो लोग इंडिया से बाहर थे, इंडिया के अंदर आना चाहते थे। दो सौ पैंसठ ऐसे लोग थे जो कि इंडिया से अब्रॉड जाना चाहते थे, और इन सब की एक्टिविटी यहाँ पे ब्लॉक हो गई थी। तो इसीलिए केंद्र की सरकार के पास लगातार रिक्वेस्ट आनी, कितनी कॉल आई उसका डाटा यहाँ पे दिया गया। फिर केंद्र की सरकार ने और क्या क्या किया, तो इकतालीस हजार रिलीफ कैंप शेल्टर लगाए गए, चौदह लाख लोगों को इन रिलीफ कैंपों में रखा गया, तीस हजार फूड कैंप लगाए गए जिसमें सत्रह लाख वर्कर्स रुके। बहुत सारे वर्कर्स तो जो अपने एम्प्लॉयर्स की फैक्ट्री थी उसमें रुके हुए थे। सितंबर 2020 के लगभग पे केंद्र की सरकार राज्य की सरकारों के साथ मेडिकल ऑक्सीजन की कमी के ऊपर डिलिबरेट कर रही थी। जिन स्टेट्स में एक्सेस मेडिकल ऑक्सीजन है उनको डेफिशिएंट मेडिकल ऑक्सीजन वाले स्टेट्स में पहुंचाया जा रहा था, वगैरह वगैरह। जीएस पेपर थ्री डिजास्टर मैनेजमेंट में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज ये है कि यूएस ने होस्ट किया है वेपन समिट। देखिए टॉप यूएस ऑफिशियल्स ने मिलकर यहाँ पे इमरजेंसी बातें की हैं जर्मनी के अंदर और बोला है कि की मतलब यूक्रेन को और वेपन्स दो ताकि यूक्रेन अपने आप को रशियन असॉल्ट से बचा सके। अब ये चीज तब हो रही है जब यूनाइटेड नेशंस के चीफ एंटोनियो गुटरेस साहब मॉस्को पहुंचे और कॉन्फ्लिक्ट को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। मॉस्को अब ये कह रहा है कि भैया वेस्टर्न कंट्रीज और यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट को एस्केलेट कर रहा है। अब यूक्रेन बहुत कुछ खो चुका है यहाँ पे, मारियोपोल की बात कर लो, डोनबास की बात कर लो, तो यूक्रेन क्या है कि अब तुम मर जाएंगे लड़ लड़ के, हमारा इलाका तुम इतना कब्जा चुके हो। रशिया क्या सोच रहा है कि यार जितना इलाका कब्जा लिया थोड़ा और कब्जा के वॉर बंद कर देते हैं। यूएस बैक एंड से तगड़ा सपोर्ट दे रहा है। देखो एक होता है टैक्टिकल सपोर्ट कि भाई रशिया की फोर्सेस कहाँ पे हैं, वो किस तरह से कम्युनिकेशन कर रहे हैं, उनके कम्युनिकेशन को टैप करना, ये सब अपनी एडवांस टेक्नोलॉजी के दम पे यूएस कर रहा है और उसका पूरा का पूरा एक्सेस प्रोवाइड कर रहा है यूक्रेन को। तो यूक्रेन को मॉस्को के खेमे की काफी हद तक सीक्रेट इंफॉर्मेशन पता चल रही है। उसके साथ साथ बैक एंड से यूएस और यूरोपियन कंट्रीज यहाँ पे यूक्रेन को बहुत सारे वेपन सप्लाई भी कर रहे हैं, जिसके चलते यूक्रेन इतने लंबे समय तक टिक पाया है वॉर में। चालीस कंट्रीज मिली US Ramstein airbase in Germany में, ओके, और यहां पे बातचीत इस बारे में हुई कि कैसे वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की और यूक्रेन की मदद की जाए रशिया के अगेंस्ट इस वॉर में। वेस्टर्न पावर्स डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुई क्योंकि उनको लगा कि कहीं भाई एक न्यूक्लियर वॉर ना छुड़ जाए, लेकिन कहीं ना कहीं बैक एंड से तो इतना सपोर्ट दिया है कि रशिया की कमर सी टूटती नजर आ गई है। सात सौ मिलियन डॉलर की एड दी जाएगी मिलिट्री की यहाँ पे यूक्रेन को हैवी फायर पावर के लिए। ओके।
US defence secretary Lloyd Austin साहब का बोलना है कि भाई हम जीत सकते हैं अगर सही इक्विपमेंट और सही अप्रोच मतलब सपोर्ट प्रोवाइड किया जाए यूक्रेन को, जो कि कहीं ना कहीं किया भी जा रहा है। जर्मनी लंबे समय से वेपन्स वगैरह नहीं दे रहा था यूक्रेन को, लेकिन अब जर्मनी भी बोल दिया है कि हम एंटी एयरक्राफ्ट टैंक देंगे किसको? यूक्रेन को। तो ओवरऑल पूरा का पूरा यूरोपियन खेमा यहाँ पे आपका यूक्रेन के अगेंस्ट होता हुआ नजर आ रहा है। तो attack drones, anti aircraft missiles, sophisticated intelligence from western agency, इसने कहीं ना कहीं यूक्रेन की मदद की है रशियन मिलिट्री माइट को हैंडल करने में। और ओवरऑल कहीं ना कहीं रशिया यहाँ पे परेशान है। रशिया लगातार बोल रहा है कि यूक्रेन सीज फायर नहीं चाहता, ये वेस्टर्न कंट्री सीज फायर नहीं चाहती, इसलिए लगातार लड़ी आ रही है, लोग बातचीत कर ही नहीं रहे हैं। यूक्रेन बोल रहा है हमारे सारे बाहर इलाकों से बाहर निकलो, रशिया बोल रहा है बेवकूफ हो क्या, इतने दिन से लड़के इतने इलाके कब जाएं, कैसे बाहर निकल जाएं। तो ओवरऑल कॉन्फ्लिक्ट कहीं भी रुकता हुआ नजर नहीं आ रहा। अब इस बीच में मोल्दोवा नाम का जो स्टेट है, जो कि Russian backed separatist region of Transnistria के आसपास में और कुछ बमबारी देखने को मिली है। अगर नक्शा देखोगे तो रशिया यहां नजर आता है, इधर ब्लैक सी यूक्रेन है, और यूक्रेन और रोमानिया के बीच में एक इलाका है मोल्दोवा। यहां मोल्दोवा में भी रशियन सेपरेटिस्ट हैं। सुनने में आया है कि यहाँ पे भी कुछ गतिविधि हुई है, कुछ एक्टिविटी हुई है, अभी के लिए क्लैरिटी है नहीं, इसलिए मैं यहाँ कुछ बताऊंगा नहीं। अगर रशियन वॉर के चलते यूक्रेन रिफ्यूजी क्राइसिस देखी जाए तो काफी बड़ी हो गई है। ऑलमोस्ट अगर आप देखो, पहले बावन लाख रिफ्यूजीज बताए जा रहे हैं, अब कहा जा रहा है कि आठ मिलियन यूक्रेनियन रिफ्यूजीज हो गए हैं। अस्सी लाख लोग यूक्रेन छोड़ के भाग गए हैं और इनको रीसेटल करने के लिए एक दशमलव पचासी बिलियन डॉलर जरूरी होंगे। और रशिया तो अब यूक्रेन के ऊपर यह भी इल्जाम लगा रहा है कि यूक्रेनियन फोर्सेस रशियन सॉइल में घुस के बोल्गोग्रोड नाम का एक विलेज है और ब्राइंक्स नाम का विलेज है, वहां पे भी अटैक्स कर रही हैं। तो कुल मिला के हालत खराब है। यूक्रेन किसी भी हिसाब से बकल डाउन नहीं कर रहा, लगातार लड़ता जा रहा है, वेस्टर्न खेमा पीछे से मदद कर रहा है, वॉर कहीं से भी रुकता नजर नहीं आ रहा है। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज ये है कि कंट्रीज ने डिसाइड किया है कि भाई वो permanent members of the United Nation जो कि वीटो का इस्तेमाल करेंगे, उनको अपने वीटो के इस्तेमाल को जस्टिफाई करना होगा फ्यूचर में। इस पर्टिकुलर रेजोल्यूशन को लेकर आया है लिचेंस्टीन नाम की एक कंपनी, जो कि एक बहुत छोटी सी कंपनी है। इनका यह बोलना है कि भाई यूएस, चाइना, रशिया, फ्रांस और यूके जैसी जो कंट्रीज होती हैं, ये बड़ी तादाद में अपनी वीटो पावर को इस्तेमाल करती हैं। आपसे एक सवाल है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ वो कौन सी कंट्री है जिसने सबसे ज्यादा बार अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल किया। लेकिन अगर ये reform United Nations General Assembly में पास हो भी जाता है, ये रेजोल्यूशन पास हो भी जाता है, तो भी भाई भले ही आप डिस्कशन कर लो, पांच परमानेंट मेंबर्स अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल करें और इस इस्तेमाल के बाद उनसे आप जस्टिफिकेशन मांगो, तो रेजोल्यूशन पास करने के बाद भी किसी परमानेंट मेंबर के ऊपर ये ऑब्लिगेशन नहीं है कि वो यहाँ पे जवाब दे। वैसे ये जो पर्टिकुलर रेजोल्यूशन है इसको यूएस ने को स्पॉन्सर किया है, फ्रांस ब्रिटेन ने को स्पॉन्सर नहीं किया, बट उनका ये बोलना है कि हम फेवर में वोट करेंगे। रशिया चाइना ने यहाँ पे कुछ बोला ही नहीं कि वो फेवर में वोट करेंगे या फिर इसको को स्पॉन्सर तो देखो किया ही नहीं रशिया चाइना ने, ब्रिटेन फ्रांस ने भी को स्पॉन्सर नहीं किया।
केवल यूएस ने को स्पॉन्सर किया है, ठीक है ना। लेकिन ब्रिटेन फ्रांस बोल रहा है कि हम रेजोल्यूशन के फेवर में वोट करेंगे। मतलब अगर कोई कंट्री अपनी वीटो पावर इस्तेमाल करती है पाँच परमानेंट मेंबर्स में, तो उससे पूछा जाएगा कि भाई क्यों इस्तेमाल किया। और यहाँ पे जो पर्टिकुलर कंटेक्स्ट है वो है रशिया का। रशिया के खिलाफ कोई एक्शन हो जाए, इसको यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में रशिया ने ब्लॉक कर दिया। लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ रशिया को टारगेट करके यहाँ पे मैकेनिज्म लाया जा रहा है। इस मैकेनिज्म के ऊपर पिछले सालों से, कई दो तीन सालों से बात हो रही है कि भाई क्यों ये जो परमानेंट मेंबर्स हैं इनको स्पेशल प्रिविलेज दी गई है, और क्या ये परमानेंट मेंबर्स इस लायक हैं कि ये स्पेशल प्रिविलेज को सिर्फ अपने इंटरेस्ट में इस्तेमाल ना करें। मैं आपको बता दूँ, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कुछ मेंबर्स तो रेजोल्यूशन इसलिए ड्राफ्ट करते हैं, उनको पता है कि रेजोल्यूशन दूसरी कंट्री वीटो कर देगी, लेकिन तब भी वो ड्राफ्ट करते हैं इंटरनेशनल ओपिनियन को दूसरी कंट्री के अगेंस्ट ले जाने में। तो ये ओवरऑल यहाँ पे एक मुद्दा उठ के आ रहा है कि वीटो पावर को आप रिस्पॉन्सिबल तरीके से यूज करिए, और रिस्पॉन्सिबल तरीके से यूज करने के लिए जो परमानेंट मेंबर्स हैं उनको अकाउंटेबल ठहराइए। अच्छा, और कौन-कौन को स्पॉन्सर है इस रेजोल्यूशन के? तो जापान और जर्मनी, अगर आप देखो तो ये दोनों ही को स्पॉन्सर हैं, लेकिन ब्राजील, इंडिया, इन्होंने इस पर्टिकुलर रेजोल्यूशन को को स्पॉन्सर नहीं किया है, ठीक है ना। ब्राजील, इंडिया और जापान, जर्मनी दोनों ही पोटेंशियल आप कह सकते हो सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर बन सकते हैं अगर सिक्योरिटी काउंसिल आगे आने वाले समय में एक्सपेंड होती है। हालाँकि अभी तो एक्सपेंड होने का कोई भी तरीका यहाँ पे नजर नहीं आ रहा है। अभी इस मैं लेक्चर को खत्म कर रहा हूँ दोस्तों, एक दो न्यूज़ बची हुई मैं बाद में आपसे साथ कवर कर लूँगा, लेक्चर को ज्यादा ही लंबा हो रहा है। Thank you for watching friends, I hope कुछ ना कुछ यूजफुल आपको जानने को मिला। Have a great day.